Career guidance, a guidance for your right future.
Hello friends, जितने भी GATE के एस्पिरेंट्स हैं जिन्होंने भी फोर्थ में अपना बीटेक के साथ साथ GATE का एग्ज़ाम दिया हुआ था, तो 14 फरवरी में आपका लास्ट एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था। मैकेनिकल के जितने भी स्टूडेंट्स थे, मैकेनिकल ब्रांच से जितने भी बीटेक स्टूडेंट्स कर रहे थे या कर रहे हैं, उनके लिए आपका 14 फेब को एग्ज़ाम ओवर हो चुका है। अब बच्चों टेंशन आती है कि आपका जो रिज़ल्ट क्या रहने वाला है। तो आपके लिए आंसर की रिलीज़ हो चुकी है, उस आंसर की को आप देख भी चुके होंगे, आपने आंसर्स हो सकता है मैच भी कर लिए हों, तो आपका थोड़ा सा आपको आइडिया लग गया होगा स्टूडेंट्स की अब आपका स्कोर क्या रहने वाला है, आपका रिजल्ट क्या रहेगा, उसके अकॉर्डिंग आप कैसे आगे एडमिशन्स ले सकते हैं, काउंसलिंग्स प्रोसीड कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आपका जो GATE का एग्ज़ाम होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता ही होगा आईआईएससी बैंगलोर एंड, uh, साथ में किसी एक एन आई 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 टीज़ के साथ आपका ये जॉइंटली एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता है। एंड इसमें इसके बाद आप GATE के एग्ज़ाम के बाद आप masters program and doctoral programs में आप आगे एनरोल हो सकते हैं। इंजीनियरिंग से रिलेटेड, साइंस से रिलेटेड आप मास्टर्स डिग्री आगे आप प्रोसीड कर सकते हैं। M tech, M plan, M arch, ये जितने भी कोर्सेज हैं आपके पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, इसमें आप आगे एनरोल हो सकते हैं। तो आपका जैसा भी रिजल्ट आने वाला है, रिजल्ट मैं आपको बता दूं 22 मार्च को आपका ऑलमोस्ट 22 के आसपास आपका ये रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। एंड इसके बाद आपका जो स्कोर कार्ड है वो 26 के मार्च के बाद आपका स्कोर कार्ड भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो आपका जो भी GATE का स्कोर रहने वाला है, इसके बाद स्टूडेंट्स आपको क्या प्रोसीड करना है, आप उस रैंक को कैसे यूज़ कर सकते हैं, उस स्कोर का आपको करना क्या है, काउंसलिंग्स कैसे करनी है, तो ये सारी चीज़ों में हम आपसे डिस्कशन करते रहेंगे। तो हमसे जुड़े रहिए और बाकी जितने भी हमारी काउंसलिंग से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं आप हमें यूट्यूब पे और हर जगह फॉलो करते रहिए। इस वीडियो को लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए। लेकिन आगे मैं आपको ये बता दूं कि जो GATE का मैं GATE का आपका जो भी रिजल्ट रहने वाला है उसके आधार पे आप आगे का कैसे वर्क कर सकते हैं, कैसे आपको काउंसलिंग करनी है, सेंट्रलाइज काउंसलिंग आपको कैसे अटेम्प्ट करनी है, क्या स्टेजेस रहते हैं, आपको कैसे रजिस्टर करना है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन से लेकर choice locking, choice filling and आपका सीट अलॉटमेंट, then आपको कैसे इंस्टीट्यूट में आपको एंट्री लेनी है, आपको कैसे कोर्सेज ज्वाइन करने हैं, चॉइस फिलिंग में आपको पूरा जितना भी आपको गाइडेंस हम आपको दे सकते हैं वो मैं आपको प्रोवाइड करूँगी। लेकिन आपको हमारे जो यूट्यूब चैनल्स में आपकी जितने भी वीडियोस हैं, आप हमें जितने भी आपके डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं regarding GATE examination, regarding GATE score, regarding choice filling, counsellings, admissions, then आप मुझे कोई भी क्वेरी आप मुझे दे सकते हैं, कर सकते हैं कमेंट के थ्रू, या फिर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं।
तो आपको मैं बता दूं, जो आपकी काउंसलिंग्स हैं, आपका रिजल्ट आने के बाद अप्रैल के सेकेंड वीक में आपकी ऑलमोस्ट काउंसलिंग्स स्टार्ट हो जाएंगी। अब अप्रैल के सेकेंड वीक में आपका जो काउंसलिंग्स स्टार्ट होंगी उसका कैसे आपको प्रोसीजर फॉलो करना है ये। तो gate के स्कोर के बाद स्टूडेंट्स जो आपका gate का स्कोर जब आ जाएगा तो उसको आपको काउंसलिंग्स में कैसे यूज़ करना है, लमसम तीन से चार तरीके की काउंसलिंग्स हैं। फर्स्ट नंबर पे जो आपकी काउंसलिंग्स है जो आपकी है वो है आपकी C O A P, common offering acceptance portal, जिसमें आपके IITs, IIScs आपको उसमें पार्टिसिपेट करते हैं एंड आपके पी एस यूज़ में जितनी भी आपकी जो वैकेंसीज हैं वो सारी चीज़ें भी आप उसमें देख सकते हैं। और सेकेंड नंबर में जो आपकी काउंसलिंग्स होती है वो आपकी C C M T, centralised counsellings for M Tech course के लिए आपकी जो काउंसलिंग्स होती है उसमें आपके 23 NITs पार्टिसिपेट करते हैं और 23 NITs आपके जो कोर्सेज हैं वो आपके एम टेक कोर्स के लिए आपको इसमें काउंसलिंग्स का आपको एक एक प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड करते हैं। आप इसमें काउंसलिंग्स करके अपने gate के स्कोर को यूज़ कर सकते हैं। एंड आज थर्ड नंबर में आपके पास जो फ्रेंड्स आपके पास ऑप्शन है वो ये है कि आप अपना पी एस यूज़ में आप अपना जॉब वैकेंसीज़ के लिए उसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं अपने gate स्कोर को। एंड लास्टली आप अपने gate स्कोर को जितने भी जी एफ टी आईज कॉलेजेस हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, जितने भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स हैं, आप वहाँ पे अपने gate के स्कोर को कैसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं for M Tech, M S, P H D programs के लिए, डॉक्टरल कोर्सेज के लिए। तो आपके जितने भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स हैं आप अपने gate के स्कोर को यूज़ कर सकते हैं और उसमें आप एडमिशन्स ले सकते हैं एम टेक कोर्स के लिए। इसके बाद आप अपने gate स्कोर्स को प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फर्स्टली आपका जो प्रोसीजर होना चाहिए gate स्कोर को यूज़ करने का वो फर्स्टली आपका यही होना चाहिए जो मैंने आपको अभी डिस्कस किया। इसके रिलेटेड आपको मैं सारे वीडियोस आपको अपने यूट्यूब चैनल TheMenta पे शेयर करती रहूँगी। हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी आप फॉलो कर सकते हैं, हमारे फेसबुक पेज को भी आप फॉलो कर सकते हैं। आपको जो भी क्वेरी लगती है gate के काउंसलिंग्स में, बहुत सारे फ्रेंड्स, मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो हमें मेल करते रहते हैं कि भाई मुझे काउंसलिंग्स में हमें प्रॉब्लम फेस हो रही है, मेरा स्कोर तो आ गया, अब मैं उसको यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ। तो आप हमारे चैनल पे जाके सारे क्वेरीज को आप देख सकते हैं और हमें फॉलो करते रहिए। Thank you very much friends.